जहाँ सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना डेरा, वो भारत देश है मेरा। तो हमने तो ये गीत सुना है।
हाँ।
हमने तो ये गीत सुना है तो हम तो यही कहेंगे कि भारत में सबसे पहले सूर्योदय होता है।
शादी के बाद प्यार का इजहार करना सही होता है?
बिल्कुल सही होता है। इससे बेहतर बनाने हैं तो हर दूसरे तीसरे दिन आई लव यू बोलते रहा करो।
आपने आखिरी बार कब बोला था? आपने ये नहीं बताया मुझे।
हो गए होंगे महीने भर।
महीना दूसरे कह रहे कि आप रोज बोला करो अपनी वाली को आप कह रहे महीना भर पहले बोले थे।
तो, तो बोलना चाहिए हम सबको।
तो चार लाइन महाराज जी क्या खूब लगते।
क्या खूब लगते हो।
उधर हमको हम तो लगते ही हैं उधर भाभी जी को देखिए।
तो दोस्तों, शुरू के क्लिप देखकर आप समझ गए होंगे कि आज का वीडियो कैसा होने वाला है और ये वीडियो मैं अभी आपको पूरा दिखाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ इंटरटेनमेंट के लिए बनाई गई है, ना कि किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए। तो इस वीडियो को सिर्फ और सिर्फ इंटरटेनमेंट की नज़र से ही देखें, ना कि दिल पे लें। और हाँ, इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको ये बता दूं, इन बाबा को आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा, जो कि मीम्स बहुत ज़्यादा वायरल होते हैं और कुछ लोग इनकी मजाक भी बनाते हैं। और वैसे भी मैं इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा कोई मजाक नहीं है, बस इंटरटेनमेंट कराना है। तो बिना टाइम गवाए करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
हाँ, बच्चों को क्या समस्या हो गई है? हमें तो याद ही नहीं होता। हम पढ़ते हैं हमें तो याद ही नहीं हो रहा। क्यों? भैंस का दूध पियोगे तो कैसे याद होगा? गाय का दूध पियेंगे ना तो गाय का दूध याददाश्त को बढ़ाता है।
और जो पैकेट वाला दूध पीते हैं उनका?
अब तो इसलिए तो बोल रहे हैं कि इसलिए घर में गाय रखना चाहिए।
अब हम यहाँ सोसाइटी में रहते कहाँ से गाय रख ले? मैं घर पे गाँव गाय है लेकिन नोएडा में गाय कहाँ रख ले हम?
तो ऐसी जगह घर बनाइए ना कि एक गाय भी हो।
तो फिर खाने का पैसा का नहीं मिलेगा नौकरी चाकरी चाहिए जहाँ। लेकिन फिर महाराज जी को हम सुनते हैं महाराज जी कहते हैं सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है?
तो जहाँ सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना डेरा, वो भारत देश है मेरा। तो हमने तो ये गीत सुना है।
हाँ।
हमने तो ये गीत सुना है तो हम तो यही कहेंगे कि भारत में सबसे पहले सूर्योदय होता है।
बट ये तो गीत है ना महाराज जी।
अरे तो भाई गीत तो फिर गीत लिखा तो ऐसे ही है ना।
अब ऐसे तो हम भी सुने कि हमारा इंडिया का नेशनल गेम हॉकी है राष्ट्रीय भाषा हिंदी है अब ये नहीं है।
हम्म।
बात तो सही है। ना हिंदी राष्ट्रीय भाषा है ना नेशनल गेम हॉकी है। हम तो बचपन में किताब में पढ़े थे हमारी किताब में भी लिखा था।
तो हमने तो यही सुना है कि सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना डेरा, वो भारत देश है मेरा। तो मैंने कह दिया मेरा भारत सबसे पहला है।
लो जी, अब बाबा जी गानों से और फिल्मों से सीख ले रहे हैं। हम सोचे थे कि बाबा से ज्ञान ले ले, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि बाबा को हमें उल्टा ज्ञान देना ना पड़े और फिल्मों से सीख कर बाबा हमें बता रहे हैं, तो यार क्या बता रहे हैं।
वहाँ झगड़े भी
शादी के बाद प्यार का इजहार करना सही होता है?
बिल्कुल सही होता है।
तो अनिरुद्धाचार्य जी ने भाभी जी को आखिरी बार आई लव यू कब बोला था?
हम तो बोलते ही रहते हैं।
कब बोला था आखिरी?
और कथा में हम सबको बोलते हैं कि आप भी हर दूसरे तीसरे दिन आई लव यू बोलते रहा करो।
हम्म।
<laughs> रिश्ते बेहतर बनाने हैं तो हर दूसरे तीसरे दिन आई लव यू बोलते रहा करो।
आपने आखिरी बार कब बोला था? आपने ये नहीं बताया मुझे।
हो गए होंगे महीने भर।
महीना दूसरे कह रहे हैं कि आप रोज बोला करो अपनी वाली को आप कह रहे हैं महीना भर पहले बोले थे।
तो ऐसा है ना कि जहाँ झगड़े लड़ाई की ज़्यादा संभावना हो वहाँ रोज बोलो, दूसरे दिन में बोलो।
हाँ। और अपनी वाली अपनी वाली तो जहाँ अच्छी है वहाँ मत बोलो।
हमारी तो लड़ाई झगड़े की कोई संभावना नहीं है। <laughs> तो वहाँ
मतलब खरा, खराब हो तो वहाँ रोज बोलो और अच्छी मिल जाए बीवी तो ना बोलो। लाइन महाराज जी क्या खूब लगती हो।
क्या खूब लगते हो,
उधर हमको हम तो लगते ही हैं उधर भाभी जी को देख के।
बड़े सुंदर दिखते हो। ये कन्हैया के लिए हम गाते हैं।
हाँ।
फिर से कहो, कहते रहो, अच्छा लगता है मेरे कान्हा का मुखड़ा बड़ा सुंदर लगता है।
आप भाभी जी के एक महीना पहले आई लव यू बोले हमने गाना गाने कहा उसमें भी आपने वो प्यार को श्री कृष्ण जी पे डाल दिया।
फिर
पत्नी तो आपकी एक ही है ना आप कहते हैं दो मत रखो आप कहते हैं गर्लफ्रेंड मत बनाओ। आपकी इकलौती बीवी के लिए हम आपसे कह रहे हैं गाना गाओ आप नहीं गा रहे हो।
तो गाना हम गाते हैं ना, अभी हम देखो जो पति पत्नी का प्यार है ना, वो ऐसा हो कि कोई देखे ना।
ठीक।
अच्छा।
चलता है। एक आया कि आ, शादी हो गई कहा हाँ कहा कहाँ से कैसे हुई? कहा पत्नी लाए हैं उड़ीसा से अस्सी हज़ार में।
हाँ।
महाराज जी पूछे डेढ़ लाख वाली भी थी? <laughs> डेढ़ लाख वाली ज़्यादा चलेगी।
अब उन्होंने बात ही हँसी की तो मैंने भी थोड़ा कहा चलो हंस लेते हैं, सबको हंसा देते हैं।
तो ये डेढ़ लाख वाले बेहतर होती? <laughs> अस्सी हज़ार में ये थी।
तो वो बोला कि मैं दस अस्सी हज़ार की लाया हूँ पत्नी। तो मैंने कहा भाई डेढ़ लाख की भी मिलती है, थोड़ा ब्रांडेड ले आता, <laughs> लोकल ले आया होगा। तो छोड़ के अब वो कह रहा है कि मेरी पत्नी लाया मैं और इसे प्यार किसी और से हो गया।
हाँ।
<laughs> तो मैंने कहा सस्ती ले आया फिर। <laughs>
तो दोस्तों अभी तक जो आप वीडियो देखे हैं वो वीडियो का ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है और अगर आप पिक्चर देखना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए आगे के क्लिप दिखाते हैं।
अच्छा एक और बड़ा ज़बरदस्त वायरल हुआ था। आपके भी दो बच्चे हैं ना?
हाँ।
अब उस पर आज हमको थोक के भाव लोगों ने एक चीज़ और लिख के भेजी। कहा कि महाराज जी ने कॉन्सेप्ट दिया था कि गाय के गोबर से गेहूँ के दाने निकाल कर खिलाओ तो स्त्री गर्भवती हो जाती है।
हाँ। हम्म।
ये कौन सा कॉन्सेप्ट था महाराज जी मतलब ये वाला? क्योंकि इसमें तो अभी हमने एक आईवीएफ के डॉक्टर का इंटरव्यू किया था।
भाई
आप उनकी दुकान बंद करवा दोगे, ये सही हो गया तो।
डर तो इसी बात का है लोगों को कि कहीं दुकानें ना बंद हो
गाय को पहले गेहूँ खिलाए, फिर गाय ने गोबर किया, फिर गोबर में से गेहूँ छांटे, फिर उसको सुखाए।
गोबर से उसे धुले धुले साफ करे कई बार कई बार फिर उसको सुखाया, फिर गेहूं की बढ़िया रोटी बनाई, भोग लगाया भगवान जी को, पाओ।
तो धरती माता नहीं शिकायत कर रहे कि जब हम सीधे सीधे दिए थे, सीधे खा लेते।
ना गाय के, वहाँ हाथ फेरने के अमेरिका में तो पैसे।
हमारी मम्मी रोज सहलाती हैं, घर में तीन गैया रखी हैं, फिर भी उनको बीपी की समस्या है।
हाँ अच्छा,
लो बीपी की समस्या हमको दिखाना पड़ता है। डॉक्टर साहब से चिरौरी करना पड़ता है, टाइम दे दो। जबकि गैया भी पाली है, रोज सहलाती हैं, खेलती हैं, कई सारी बच्चियाँ हो गई अब तो अब तो देना पड़ता है, इतना होगा कि इधर उधर रिश्तेदारों में देना पड़ता
आपने देखा नहीं, सुना नहीं यूट्यूब पे? और कितनी जगह के अमेरिका जैसे देशों में तो गाय के नीचे यहाँ झालर जो होती है, झालर बोलते हैं, वहाँ हाथ फेराने के पैसे लेते हैं वो लोग।
हाँ हाँ।
हमारे यहाँ तो घर घर गाय है भारत में।
तो मम्मी मम्मी हमारी गलत टेक्निक से कर रही होंगी फिर।
<laughs> पता नहीं, जो सुना है वो यही सुना है कि देखो
अब आपकी बात पर लोग भरोसा, आप इतने तो आप सारी बात इतने कॉन्फिडेंस से कहते हैं कि आदमी यकीन मान लेता है।
तो देखिए गाय के यहाँ हाथ फेरने से नुकसान क्या है?
नुकसान कुछ नहीं, लेकिन आप कहते हैं ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल होता है।
अब जैसे बाबा रामदेव कहते हैं कि नाखून रगड़ो तो इससे बाल निकल आता है। अब कुछ नहीं निकला, डॉक्टर साहब से हम पूछे कहे तुम्हारा आधा जीवन बर्बाद हो गया, ऐसे रगड़ते रह गए तुम। आप कह रहे हो हाथ फेरते रहो, लोग काम धंधा छोड़ के हाथ फेरते रहेंगे खाली।
अरे गाय के पास आप जाएँगे ना तो आपको शांति मिलती है। देखिए गाय के तो जब शांति मिलेगी तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होगा भाई।
हम्म ये ये सहमत है हम इस पे। हाँ। हम्म लेकिन उनका तो लो है, हाई है ये नहीं।
ब्लड प्रेशर, हाँ तो मैंने क्या बोला कि कंट्रोल होगा। अब लो है तो उसकी अलग दवाई करो, है ना, उसके लिए बढ़िया दूध पियो, दही पियो।
हाँ।
अब जब हाई है तो मैंने हाई की बोला कि यदि आपका ब्लड प्रेशर हाई है तो गाय को हाथ फेरने।
हाँ। हाँ।
तो दोस्तों फाइनली वीडियो का हो चुका है एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की वीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।